फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे ना आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर लोगे। और इस मिठाई को बनाने के लिए ना तो आपको घी की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही mawa या चाशनी की। बिना गैस चलाए इंस्टेंट ये वाली मिठाई है जो बनकर तैयार हो जाती है। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप लेना नारियल का बुरादा, आधा कप हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। आप इसमें स्किम्ड मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और पाँच से छः चम्मच हमने इसमें डालनी है चीनी। मिल्क पाउडर भी मीठा तो चीनी हम इसमें कम डाल रहे हैं। और इसी के साथ दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ काजू का पाउडर। मेरे पास ना काजू नहीं थे, पाउडर था तो मैंने वही डाल दिया। आप इसकी जगह पे इसमें पंद्रह से बीस काजू डाल सकते हैं। और इन सबको हमने एक बार अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर में देखिए इस तरह से चला लेना है। बिल्कुल अच्छा सा ये हमारा मिक्सचर बनकर तैयार हो जाएगा। अब हम इसको है जो एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें हम बाइंडिंग के लिए डालेंगे उबला हुआ ठंडा दूध। गर्म दूध आपने बिल्कुल यूज़ नहीं करना। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध डालेंगे, एकदम से ज़्यादा दूध नहीं डालना। जैसे एक से दो चम्मच दूध इसमें डाल दिया, फिर इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे और एक ना सॉफ्ट डो हमने इसका बनाकर तैयार कर लेना। मतलब जो डो हमने बनाना ना वो ना तो ज़्यादा हार्ड सा होना चाहिए और ना ही बहुत सॉफ्ट, सेमी सॉफ्ट हमने डो इसका एक बना लेना है। तो अभी ये देखिए इस तरह से हमारा ये वाला मिक्सचर है जो मिठाई का इकट्ठा हो गया और बहुत ही सॉफ्ट सा ये हमारा डो बन चुका है। अब हम इसको दो बराबर हिस्सों में बांट लेंगे। इस तरह से आपने दो बराबर हिस्सों में बांट लेना है। एक को रखते हैं साइड पे और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर। आप चाहें तो इसमें पिंक कलर डाल सकते हैं या फिर ग्रीन कलर से भी बना सकते हैं। तो ये ऑरेंज कलर वाला डो भी हमारा तैयार हो गया। अब हम ने ना जो वाइट वाला पोर्शन रखा हुआ था उसकी छोटी छोटी बनाएंगे बॉल्स। बॉल्स आपने बिल्कुल भी बड़ी नहीं बनानी, छोटी छोटी इसकी बॉल्स बनानी है इस तरह से। देखिए इतने एक साइज़ की। तो अभी हमने इसकी ये जो वाइट वाले पोर्शन की इस तरह से दो बॉल्स बनाकर रेडी कर ली है। इसी तरह से जो ऑरेंज वाला हिस्सा ना उसकी भी हम छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। तो इस पेड़े को बनाने के लिए हमें दो ऑरेंज बॉल चाहिए और दो वाइट। तो पहले अपने ऑरेंज बॉल इस तरह रख लेनी है, फिर वाइट, फिर ऑरेंज, फिर इसी तरह से वाइट बॉल। इस तरह से आपने देखिए इनको रख लेना है। इसके बाद ना आपने इसको ऐसे हल्का हल्का घुमाना है इस तरह से और थोड़ा थोड़ा दबाते जाना है। ये ये वाली शेप इसकी आ जाएगी। अब आपने इसको थोड़ा सा ऊपर से हथेली से इस तरह से प्रेस कर देना है और फिर जैसे हम peda बनाते हैं ना इस तरह से देखिए peda बना लेना घुमाते हुए हाथों में। अब आपने इसको इस वाले पेड़े की शेप दे देनी है। इस तरह से घुमाते जाइए उंगलियों में और ऊपर से अंगूठे से ना प्रेस करते जाना है। तो बहुत ही प्यारा सा एक डिज़ाइन है जो इसके ऊपर बन के आ जाएगा। इसी तरह से मैं आपको एक और बनाकर दिखा देती हूँ। हल्का सा आपने ऊपर से जो हथेली से प्रेस करना है। इसके बाद जैसे हम peda बनाते हैं वैसे इसको है जो इस तरह से देखिए पेड़े की शेप दे देनी है और बाद में इसमें उंगलियों में घुमाते हुए ऊपर से अंगूठे से इसको प्रेस करते जाना है। तो इसी तरह से हम बाकी सारे जो पेड़े हैं वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमने सारे पेड़े बना लिए। कुछ मैंने छोटे साइज़ के बनाए, आप जितने भी साइज़ के बनाना चाहें ना इस तरह से बना सकते हैं।
अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ थोड़ा सा सिल्वर वर्क और साथ में ही हम लगाएंगे इसके ऊपर बारीक कटा हुआ पिस्ता। गार्निशिंग आपको जैसे भी अच्छी लगती है आप वैसे ही कर सकते हैं। तो ये हमने सारे पेड़े हैं जो बनाकर इसके तैयार कर लिए हैं। और इंस्टेंट बनने वाली मिठाई है, ज़्यादा इसमें आपको इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अभी मैं आपको तोड़कर इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। बिल्कुल mawa की मिठाई की तरह ये मिठाई बनकर तैयार होती है और इसको आप आराम से जो हफ्ता भर के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।